दिपिका कक्कर ने मा बनने से पहले ही छोड़ी आक्टिंग लिया कभी ना लोटने का फैसला टीवी की फेमास आक्टरस दिपिका कक्कर अक्सर लाइम लाइट में बनी रहती हैं दिपिका कक्कर जल्द ही मम्मी बनने वाली है जिसे लेकर उनकी फामिले के साथ साथ उनके फांस भी खूब एक्साइटेड है आक्ट्रिस भले ही टीवी से लंबे टाइम से दूर है लेकिन अपने यूचूब व्लॉग्स के जरीए वो अक्सर फांस से जुड़ी रहती है वही हाल ही में दिपिका ककर ने चौकाने वाला फैसला किया है जिहां आक्ट्रिस ने बताया कि वो हमेशे के लिए आक्टिंग छोड़ रही है और अब इस दुनिया में दो बारा नहीं लोटेंगी दिपिका ककर का कहना है कि वो आगे की लाइफ एक हाउस वाइफ और मा बनकर बिताना चाहती है दिपिका ककर ने हाल ही में दिया इंटर्व्यू में बताया कि वो अपनी दुनिया में बहुत ही ज्यादा खुश है और वापस काम पर नहीं लोटना चाहती है इस बारे में आक्ट्रेस ने कहा मैं प्रेगनेंसी का ये फेस इंजॉय कर रही है और चल दी अपने पहले बेबी का विलकम भी करूंगी मेरी एक्साइटमेंट अलगी लेवल पर है मैंने बहुत ही कम एज में काम करना शुरू कर दिया था और 10 से 15 साल तक लगतार काम किया जैसे ही मेरी प्रेगनेंसी का सफर शुरू हुआ मैंने शोयब से कहा कि मैं दोबारा काम नहीं करना चाती हूँ और राटिंग छोड़ना चाती हूँ मैं एक हाउस वाइप और मा बन कर जीना चाती हूँ आपको बटा दे कि दिपिका ककर को लास्ट टाइम से सुराल सिमर का टू में कैमियो रोल में देखा गया था इसके बाद से वो किसी भी प्रोजेक्ट विल आपका दिपिका ककर के लिए इस फैसले पर क्या कुछ से कहना हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें